नमस्कार, राधे राधे। मैं Sachchidanand Singh kushwah आप सभी को सपरिवार navratri के इस पावन पर्व की बहुत बहुत बधाई एवं हार्दिक शुभकामनाएं। navratri पर्व के नौ दिन माँ भगवती के नौ दिव्य स्वरूपों की उपासना की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार navratri के इन नौ दिनों में माँ भगवती की उपासना करने से व्यक्ति को सुख और समृद्धि का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही जीवन में आ रही विभिन्न प्रकार की समस्त समस्याएं दूर हो जाती हैं। navratri के इस पावन पर्व पर आइए महिषासुरमर्दिनी माता की आराधना करें और mahishasurmardini mata ki katha सुनें। हिंदू धर्मशास्त्रों, मान्यताओं के अनुसार तथा किंवदंतियों में वर्णित कथाओं के अनुसार रंभासुर नाम का एक असुर हुआ था, जिसके पुत्र का नाम महिषासुर। महिषासुर अत्यंत शक्तिशाली था। महिषासुर की उत्पत्ति कहा जाता है कि पुरुष और महिषी अर्थात भैंस के सहयोग से हुई थी। महिषासुर ने अमर होने की इच्छा से ब्रह्मा जी को प्रसन्न करने के लिए बड़ी कठिन तपस्या की। महिषासुर की कठिन तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी उसके समक्ष प्रस्तुत हो गए, प्रकट हो गए। ब्रह्मा जी हंस पर बैठकर महिषासुर के निकट आए और बोले, हे वत्स महिषासुर, उठो और अपनी इच्छानुसार वरदान मांग लो। महिषासुर ने ब्रह्मा जी को प्रणाम किया और उनकी स्तुति की और उसके उपरांत ब्रह्मा जी से अपने आप को अमर होने का वरदान मांग लिया। महिषासुर द्वारा मांगे गए वरदान को सुनकर ब्रह्मा जी ने कहा, वत्स, एक मृत्यु को छोड़कर तुम जो कुछ भी पाना चाहते हो मैं तुम्हें वह वरदान प्रदान कर सकता हूँ, क्योंकि जन्मे हुए प्राणी का मरना तय होता है। तब महिषासुर ने बहुत सोचा और फिर इसके उपरांत उसने ब्रह्मा जी से कहा, हे प्रभु, देवता, असुर और मानव किसी से मेरी मृत्यु ना हो, ऐसा मुझे वरदान दीजिए। साथ ही मेरी मृत्यु यदि निश्चित है तो किसी स्त्री के हाथ से होना सुनिश्चित कीजिए। महिषासुर की ये बात सुनकर ब्रह्मा जी ने एवमस्तु कहा और वह अपने ब्रह्मलोक को चले गए। ब्रह्मदेव से यह वरदान पाकर और अपने राज्य में लौटने के बाद महिषासुर समस्त दैत्यों का राजा बन गया। उसने समस्त दैत्यों की एक विशाल सेना का गठन किया तथा पाताल लोक और मृत्यु लोक पर आक्रमण कर उसे जीत लिया और उस समस्त को अपने अधीन कर लिया। इसके उपरांत महिषासुर की इच्छाएं और प्रबल होती चली गईं। उसने देवताओं के इंद्रलोक पर भी आक्रमण कर दिया। देवताओं पर आक्रमण के समय भयंकर युद्ध हुआ।
इस युद्ध में देवताओं के साथ भगवान श्री हरि विष्णु और mahadev भी सम्मिलित हुए, किंतु महिषासुर परास्त नहीं हुआ। महिषासुर ने देवलोक पर भी अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया और वह त्रिलोकाधिपति बन गया। समस्त देवताओं ने भगवान श्री हरि विष्णु से निवेदन किया और महिषासुर के अंत हेतु प्रार्थना की। तब भगवान श्री हरि विष्णु के निर्देश पर समस्त देवताओं ने एक साथ मिलकर समस्त जगत की आदि कारण माता भगवती महाशक्ति की आराधना की। सभी देवताओं के शरीर से एक दिव्य तेज प्रकट होकर एक परम तेजस्वी और दिव्य गुणों से सुशोभित कन्या प्रकट हुई। उस तेजस्वी कन्या को हिमवान ने भगवती की सवारी के लिए सिंह दिया तथा सभी देवताओं ने क्रमशः अपने अपने महत्वपूर्ण अस्त्र और शस्त्र उस महामाया की सेवा में प्रस्तुत कर दिए। भगवती देवी ने देवताओं पर प्रसन्न होकर उन्हें शीघ्र ही महिषासुर के भय से मुक्त करने का आश्वासन दिया। इस प्रकार देवताओं को आश्वासन देने के उपरांत माता भगवती हिमालय पर पहुंची और अट्टहास पूर्वक घोर गर्जना करने लगी। माता भगवती की अट्टहासपूर्व घोर गर्जना को सुनकर महिषासुर के असुर उनसे युद्ध हेतु प्रस्तुत हो गए। महिषासुर के जितने भी सेनानी, जितने भी युद्ध में सम्मिलित साथी थे, वह सभी माता भगवती के हाथों मारे गए। इसके उपरांत महिषासुर माता भगवती से युद्ध हेतु प्रस्तुत हो गया और उसने माता भगवती के साथ भयंकर युद्ध छेड़ दिया। महिषासुर ने नाना प्रकार के मायावी रूपों को रखकर विभिन्न मायावी छलों को प्रस्तुत कर देवी को छल से मारने का प्रयास किया, लेकिन महिषासुर सफल नहीं हुआ और अंत में माता भगवती ने महिषासुर का मस्तक काट दिया, उसका वध कर दिया। उन भगवती देवी द्वारा महिषासुर का वध किए जाने के उपरांत ही माता भगवती का नाम महिषासुरमर्दिनी सुप्रसिद्ध हुआ। mahishasurmardini माँ भगवती के चरणों में बारंबार प्रणाम। माँ भगवती की कृपा हम सब पर हमेशा बनी रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ फिर मिलूंगा एक नए वीडियो में। तब तक आप सभी स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय श्री राधे राधे, जय माता दी।